आप सबका आपके अपने यूटूब चैनल आपर डियर मैथ में आज हम पढ़ेंगे क्लास 12 की मैथ 1 का मैट्रेक्स थर्ड चैप्टर की एक्सरसाइज 3.2 जैसा कि पिछली वीडियो में हमने 6 तक क्वेश्चनों को सॉल्व कर लिया था 3.2 एक्सरसाइज के आज हम सॉल्व क करेंगे सेविन कोई तो चलिए हल करते हैं कि क्वेश्चन नम्मर से विन हमारा क्या दिया गया कह एक्सटा बाइक हमें जो य उसी प्रिकार हमारा दूसरा आप यू दिया गया तो यहां पर फश्ट बाट में हमारी दो समीकण ने दी हुई है और इनी से हमें एक्स वाई का मान ग्याद करना है तो पहले फश्ट बाट को सॉल्व कर लेते हैं फश्ट बाट में हम लिख लेंगे कि एक्स प्लस वाई बराबर हमारा फश्ट आव्यू सेविन जीरो समीकण नंबर वन और दूसरा हमारा एक्स माइनस वाई बर आवरưng यहां पर हमारे 152 यहां पर हमारे पास समीकण दोप्रांप्थ हो गई तो यहाँ पर हम X की value find कर सकते हैं, इसलिए हम दोनों समीकर्णों को आपस में जोड देंगे, तो यहाँ पर जोड देंगे, तो सबसे पहली समीकर्ण का X plus Y लिख लेंगे, पिलस दूसरी समीकर्ण X minus Y लिख लिया, पहली समीकर्ण का आप यू दिया गया था, 7,0,25, पिलस दूसरी समीकर्ण का आप यू था, 3,0,0,3, अब इसको add करते हैं, तो minus Y लो plus Y हमारा cancel out हो जाएगा, और हमने देखा कि XX हमारा क्या हो जाएगा 2X, तो 2x बराबर हो जाएगा हमारे दोनों are view के बीच में plus लगा हुआ है तो दोनों are view को जोड़ देंगे हैं जैसा कि हम पिछले से पड़ते आ रहे हैं कि यदि हमें दोनों are view को जोड़ना होता है तो उनके संगेत अभियवों को हापस में जोड़ देते हैं तो चलिए इन्हे जोडते हैं तो साथ तीन हमारा हुग जाएगा दस और मल्टिप्लाई में तो जाएगा तो हो जाएगा बन- launch और बन-पन टूGM हमारा है यानि के टू से इसा आभई उका प्रितेक अबको डिवाइट किया जाएगा इसका अरथी ये होता है तो दो से डिवाइड कर देंगे तो X की वैलू आईगी 2,50,10 और 0 को डिवाइड करेंगे तो 0 और 2 एकम 2 और 2,4,8 तो हमारे पास X की वैलू आई 5,0,1,4 तो हमने देखा कि X की वैलू किस प्रकार हम find कर सकते हैं X का हमारे पास जो मान आया है वो समीकर नंबर एक में रख देते हैं यहाँ पर चाहूं तो हम समीकर नंबर दो में भी रखकर भाई का वैलू find कर सकते हैं तो हम समीकर एक में रखते हैं तो X की वैलू, X की वैलू हमारे पास प्राफ्ट हुए 5,0,1,4 एक्स ही वैलू रख द है बाई उकवल हो जायगा सेविन्-जीरो टूफ फैव माइनस फैव जीरो बनऊ- वाइनस करते यह उनके संगत आई अब माइनस कर दिये जाते हैं तो यहां पर बाई क एकल हो जायगा सेविन में से फाइब माइनस करोगे तो तो हो जाएगा two, और zero में से zero minus करोगे तो हो जाएगा zero, और two में से बन minus करोगे बन और five में से four minus करोगे तो बन तो हमने देखा यहाँ पर कि हमारा question number seven के first part में x और y की value हम किस परिकार find कर सकते हैं तो मैं उम्मीन करता हूँ आपको question number seven का first part अच्छी तरह समझ में आया होगा तो आईए अब question number seven के second part को solve करेंगे लिए बच्चों question number seven के second part को solve करते हैं second part में हमारा दिया गया है कि two x plus three y बराबर है two three four zero के तथा हमारा three x plus two y बराबर है two minus two minus one और five के तो यहां पर हमारे दो आव्यू दिये गए हैं और हमें पहले बाले पाट की तरह यहां भी x और y की value find करनी है तो चलिए solve करते हैं तो जैसे सवाल को solve करने के लिए सबसे पहले हमें किसी एक x या y की value को जो है सेम करना होगा ताकि हम उनको जोनने या घटाने पर काट सके तो उनको solve एक सेम करने के लिए पहले सबसे पहले माल लेते हैं कि two x plus three y बराबर two three four zero को equation number one समीकर नंबर बन माल लेंगे उसी परिकार three x plus two y equal to minus two minus one of five इसको माल लेंगे समीकर नंबर दो अब इसको क्या करते हैं कि समीकर नंबर एक में दो से कोना करके उनको आपसमें घटा देते हैं इत्लिकलश तो यख़ olद प्रकूरं 109 चौर नेशकर कव यह एक सुना कर देंगे टो वह याल कि दिया क्योंकि साइन चेंज रही होना है बराबर हमारा हो जाएगा जब हमने पहले पार्ट में पहली समीकड में 3 से गुणा करी है तो इस आप यू में भी 3 से गुणा होगी तो हो जाएगा 3 दूनी 6 और 3 तिया 9 और 3 चौक 12 और 3 से 0 गुणा करेंगे तो हो जाएगा 0 और हमें समीकड 2 में 2 से गुणा करके पहली सम और माइन वाही का 6X हो जायाबा ऊच्टेना प्लस माइन एक्टक भाय और एकल हो जायाख हमारे 6 में से 4 मैनस करोगे तो सिक्स म्हानस पोर और 5 यह बायन में से माइन अच्ट न को जाईगा तो हम लिक तो बचेगा फाइब भाइब से पॉर जाएगा तो टू और ना उपूर हमारा थर्टीन हो जाएगा ट्वेल्वर्टो हमारा 14-10 में से जीरो माइनस करोगे तो टैनी वचेगा तो मानस का 10 चूँकि हमें वाई की बैलू करनी है इसलिए हम फाइब को इस और भेज़ देंगे तो यहां पर मुल्टिप्लाई में है तरह पॉन में चला जाएगा तो हो जाएगा बन अपॉन तो हम लिख सकते हैं तो हम लिख सकते हैं माइनस का टू तो हमने देखा कि क्वेस्चन नंबर सेविन के स्परकार कि दोनों समीकरण नों में समीकरण एक में तीन से गढ़ा कियी और दोनों का आपस में घटा दिया और उनको सॉल्व करके हमें वाइक जो बेलु आई है वो बाई का मान समीकरण नमबर एक में रख दिंगे तो समीकर एक हमारी दीवी थी टू एक्स प्लस थ्रीवाई और आपर टू-340 तो यहां पर हम भाई की बैलू रख दिंगे तो हो जाएगा टू-एक्स-प्लस-3 और हमने बाई की बैलू क्या निकाली हुई थी टू-पॉन-फाइव थी टू- पॉन-फाइब और यहां पर तीन दूनी माइनस का छे और इस वाले आप यू को ऐसी रहने देंगे यह हमारा टू-340 हो जाएगा अब हमें यहां पर एक्स की बैलू निकालनी है तो यह वाला आप यू उस और भेस देंगे जब उस और भेस देंगे तो माइनस में हो हो जाते हैं तो माइनस करने का नियम हम जानते हैं कि हमारे जो संगत अभी अभी होते हैं दोनों आभी हो के माइनस हो जाते हैं तो यहां पर भी संगत अभी माइनस हो जाएगे तो हो जाएगा तो माइनस सिक्स अपॉन फाइब और थ्री में से माइनस हो जाएगा थर्टी दूनी 10 हो जाएगा और 10 में से 6- 6 तो हो जाएगा चार बटे 5 उसी पिरकार इसको करेंगे तो हो जाएगा 15 15 15 इसकी समें गुड़ा हो जाएगी तो 15 15 मैंस के 49 में से प्लस का पंद्रा जाएगा तो हमारा बचेगा माइनस का 24 क्योंकि minus 49 15 से ज़ादा है और बटे में हमारा हो जाएगा इसी पिरकार यहाँ पर पानच चोग क्या हो जाएगा 20 और minus के 42 में से 20 minus करोगे तो बचे गा minus का 22 क्योंकि minus के 42 ज़ादा है तो हम लिख सकते मानजिस का 22 और अपम में हमारा 5 जोगे तो 5 हो जाएगा और six का 22 upon 5 और 6 अब 2 से इसको डिवाइड कर देंगे तब हमारे पास X की वैलू आ जाएगी 2 से 4 को डिवाइड करोगे तो दो दूनी 4 दो बटा 5 हो जाएगा और 2 से पार्ट में हमने सॉल्व किया था बाई की वैलू हमारे पास क्या आई थी वैलू आई थी टू पॉन फाइड थर्टीन पॉन फाइड और माइनस का तू तो हमारे दोनों पार्ट सेवन क्वेश्चन के सॉल्व हो चुके हैं आप इसको अच्छी तरह से रिवीजन करिए और को बढ़िया करके तयार करिए आई बच्छो अब क्वेश्चन नंबर एट को सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर एट हमारा दिया गया है कि यदि एक्स का मान हमारे पास ग्याद करना है एक्स की वैलू हमारे पास दी हुई है एक्स की वैलू हमारे पास क्या दी हुई ह तो हम करेंगे क्या जो हमारे पास समी कर दिये सबसे पहले उसमें y की value पुट कर देंगे और उसको solve कर देंगे और x की value हमारी ग्याद हो जाएगी तो चलिए इसको solve करते हैं तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा 2x plus y बराबर हमारा आवियू के दिया हुआ है 10-32 दिया हुआ है अब 2x और plus हमारा जो y की value रख देंगे y की value हमारे पास दिये 3214 तो हो जाएगा 3214 बराबर हो जाएगा 10-32 के जो करते हो उसको लिके रहने देंगे अब चुकि हमें x की value निकालने है तो 2x 2x हमारा बराबर हो जाएगा जो हमारा आवियू इसको ऐसी रहने देंगे 10-32 क के दुंगो ऐसी रहने देंगे और यह प्लस का उधर जाएगा तो जाएगा माइने का माइनस क्या हो जाएगा 32 हो जाएगा अब इन दोनों का यूब करने का निएम क्या होता उनके अब को जोड़ देते हैं योग करते समय करते देते हैं यूब हो ज़ Y layered कर देते हैं तो बन माइनस थ्री हो जाएगा उसी परकार जीरो माइनस टू हो जाएगा और माइनस थ्री का संगा तभी अब बन है तो माइनस थ्री माइनस बन हो जाएगा और टू का संगा तभी अब फोर है तो टू माइनस फोर हो जाएगा यह फोर माइनस टू हो जाएगा सोरी ये गलत लिख गया है इसको लिख देंगे 2-4 इसको क्या लिख देंगे 2-4 हो जाएगा हमारा अब इसको simplify करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 2x बराबर 3 में से बन जाएगा तो minus 2 और माइनेसटो में से जीरो जाएगा तो माइनयरी माइनसीस मान हो जाएगा हमारहा इसका बचेगा मानощ का सिसको दिवाइड करेंगे तो हो जाएगा तू को डिभायड करोगे तो तू मैनस 1 और इसी दो two minus two four minus two minus onered meanwell coupon short of % one तबमने देखा कि question no.8 में हमने by aja की value यहाई माइनस 1 – and a और यही हमारा question number 8 का answer हो जायागा आईए बच्चो अब हम exercise 3.2 के question number 9 को देख लेते हैं जिसमें हमें भी x और y की value find करनी है जैसा कि हमने question number 7 और question number 8 में की थी उसी प्रिगान 9 में भी हमें x y की value find करनी है हमारे पास दिया गया है कि एक equation दी हुई है समीकरा 2 into 1 3 0 x plus y 0 1 2 बराबर है हमारा 5 6 1 8 के तो इस equation में हमें यहाँ पर x और y की दोनों की value क्या है find करनी है तो इसकी value find करने के लिए पहले इसको एक एक आफ्यू के रूप में convert कर लेंगे तो आईए इसको solve करते हैं सबसे पहले 2 की जो है वो इस आफ्य value में multiply हो जाएगी तो टू की बन में multiply होगी तो हो जाएगा दो इकम दो और टू की 3 में multiply होगी तो हो जाएगा टू 3 6 हplease और दो सक्र昨 इनके संगत अभी हो इंग्याढ़ें के तो हमारा राणिग्या बरावर्र प्रोर्णे अब क्या प्लावर्省लिक्षाप हमारे आपस बवर घ्माइड होते हैं तब हम क्या करते हैं तो हम किसी भी अवैयब की वैलु ग्याद करनी होती है, तो उन दोनों की तुलना कर देते हैं, तो यहाँ पर भी तुलना करने पर तुलना कर देंगे, तो हमारा पहला अभी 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 है, तो टू प्लस वाई हमारा बराबर हो जाएगा, फाइब के, यहाँ से बाई की बेलू निकालोगे के अब यहां से हमें X की value निकालनी है तो 2X 2 दर जाएगा तो minus का 2 तो 8 में से minus 2 करोगे तो क्या बचेगा 6 तो 2X equal हो जाएगा 6 के यहां पर हमारा X की value निकालनी है 6 ऐसी रहेगा और 2 हमारा upon में चला जाएगा और 2 से 6 को divide करेंगे तो हो जाएगा 2 3 जा six या दो ती या 6 तो X बराबर हमारा हो जाएगा 3 तो हमने देखा question number 9 में हमने X और Y की किस परकार value find की जहां पर हमारा Y की value आई 3 और X की value भी हमारी 3 आई और यही हमारे question number nine का answer हो जाएगा तो आपने देखा बच्चो question number seven और question number eight और question number nine में हमने एक्स और भाई की बैलू किस प्रकार फाइंड की मैं उम्मीन करता हूँ आपको ये सभी क्वेश्चन अच्छी तरह समझ में आएंगे आगे जो हमारा क्वेश्चन नंबर टैन दिया हुआ है एक्सरसाइस 3.2 का और क्वेश्चन नंबर 11 और क्वेश्चन नंबर 12 उन तीनों ही क्वेश्चनों में हमें एक्स और भाई की बैलू फाइंड करनी है तो उन्हें सोयम हल करना अच्छी तरह है और उनका जो आंसर है वो कमेंट सेस्टन में लिखना धन्यवाद